Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे कि गर्भावस्था के दौरान नींबू के रस पीने के क्या क्या फ़ायदे हैं और गर्भावस्था के दौरान नींबू का पानी पीना सुरक्षित है या फिर नहीं, या फिर इसे कितनी मात्रा में ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। ये कंटिन्यू करते हैं। नींबू का रस पीने से न केवल आप तरोताज़ा महसूस करते हैं, बल्कि शरीर को एनर्जी ड्रिंक भी मिलती है। नींबू का शरबत पीने से पेट से जुड़ी सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। गर्भावस्था के पहले तीन महीने में मतली, उल्टी और मॉर्निंग सिकनेस की समस्या बनी रहती है, लेकिन नींबू के शरबत के सेवन से इन समस्याओं को आसानी से दूर किया जा सकता है। नींबू calcium, magnesium, vitamin six, niacin, folate, vitamin C और राइबोफ्लेविन जैसे खनिजों और विटामिनों से भरा होता है। अब आइए बात करते हैं कि क्या गर्भावस्था के दौरान नींबू का पानी पीना सुरक्षित है या फिर नहीं। अगर गर्भवती महिलाओं को नींबू से एलर्जी नहीं है तो नींबू का रस पीना बिल्कुल सुरक्षित है, लेकिन आपको इसे सीमित मात्रा में ही पीना चाहिए। अधिक मात्रा में नींबू के रस का सेवन करना सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है, इसलिए प्रतिदिन एक या दो नींबू का रस पीना सुरक्षित है। गर्भावस्था के दौरान नींबू के रस पीने के फ़ायदे। मॉर्निंग सिकनेस, गर्भावस्था की पहली तिमाही में होने वाले उल्टी और मतली की समस्या को मॉर्निंग सिकनेस कहते हैं। इसे दूर करने में नींबू का पानी सेवन करना काफ़ी मददगार हो सकता है। रक्तचाप के लिए, गर्भावस्था में रक्तचाप आम समस्या है, ऐसे में नींबू पानी का सेवन करने से इसे नियंत्रण में लाया जा सकता है। नींबू में मौजूद विटामिन्स रक्त वाहिकाओं को कोमल कर बनाकर मजबूत बना सकते हैं, साथ ही आंतरिक रक्तस्राव को रोकने का काम कर सकते हैं और उच्च रक्तचाप को कम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। पाचन क्रिया के लिए, गर्भावस्था के दौरान ज़्यादातर महिलाओं में अपच की समस्या पाई जाती है। इसे दूर करने के लिए नींबू पानी काफ़ी अच्छा विकल्प हो सकता है। नींबू पानी से पाचन क्रिया को दुरुस्त रखा जा सकता है। इम्यून सिस्टम के लिए, नींबू में विटामिन सी अधिक मात्रा में पाया जाता है, जो शरीर में मौजूद बैक्टीरिया और वायरस को दूर करने में सहायता करता है, साथ ही इम्यून सिस्टम को भी मजबूत कर सकती है। के लिए एक शोध के अनुसार कैल्शियम गर्भवती महिलाओं की हड्डियों को मजबूत करने के साथ साथ भ्रूण की हड्डियों के विकास में भी सहायता पहुंचाने का काम कर सकता है। गर्भावस्था के आखिरी तीन महीने में कैल्शियम की अधिक ज़रूरत होती है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद। Bye bye, take care.